नमस्कार दोस्तों, तो Micromax in Note 1 Pro आने वाला है ये तो आपको ज़रूर मालूम होगा, लेकिन ये जो नया वाला स्मार्टफोन आने वाला है इसमें आपको एग्जैक्टली क्या क्या स्पेसिफिकेशन मिलेगा और किस Price पॉइंट पे Launch हो सकता है, इस वीडियो में हम टोटल यही सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात के। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। अब देखिए, ये जो Micromax in Note 1 Pro आने वाला है इसके बारे में डिस्कस करने से पहले पहले हम देखेंगे ऑलरेडी जो माइक्रोमैक्स ने चार स्मार्टफोन Launch हुआ है उसका हिस्ट्री कैसा है, मतलब मार्केट के हिसाब से वो अभी कैसा काम कर रहा है। देखिए, पहले Launch हुआ था माइक्रोमैक्स इन नोट 1, ग्यारह हजार रुपए पे Launch हुआ था, उस Price पॉइंट का बेस्ट स्मार्टफोन था, मतलब पहला वाला एकदम बढ़िया था। दूसरा माइक्रोमैक्स इन 1 भी Launch हुआ था पाँच छः महीने पहले सेम इवेंट में, वो भी सात हज़ार रुपये में एकदम परफेक्ट स्मार्टफोन था। रिसेंटली माइक्रोमैक्स ने उस वन बी को टू बी के साथ रिप्लेस किया, मतलब आठ हज़ार रुपये में जो टू बी वाला स्मार्टफोन और जिसमें आपको मिल रहा है Unisoc T six one zero processor, वो उस Price पॉइंट में एकदम अल्टीमेट डिवाइस अभी के लिए। और जो चौथा स्मार्टफोन दस हज़ार में अवेलेबल है माइक्रोमैक्स इन 1, वो भी दस हज़ार में एकदम कंप्लीट पैकेज वाला ऑलराउंड स्मार्टफोन है और मेरे ख्याल से दस हज़ार रुपए के अंदर अभी सबसे बेहतर ऑलराउंड स्मार्टफोन है। इसका मतलब माइक्रोमैक्स ने ऑलरेडी जो चार स्मार्टफोन Launch किया है वो टोटली उस Price पॉइंट का सबसे बढ़िया स्मार्टफोन हो चुका है। तो ये जो नया वाला Micromax in Note 1 Pro आने वाला है तो हम 100% उम्मीद कर सकते हैं कि जिस Price पॉइंट पे Launch होगा उस Price का सबसे बेस्ट स्मार्टफोन हो जाएगा। पहले तो हम इसके डिजाइन के बारे में बात करेंगे। अब देखिए, माइक्रोमैक्स ने अभी तक जो भी स्मार्टफोन Launch किया है डिजाइन के मामले में उतना चेंजेस नहीं किया है, मतलब पीछे आपको वही सेम ग्लॉसी टाइप का बैक कवर मिलेगा, लेकिन जो बैक कवर का पैटर्न वो आपको थोड़ा सा अलग देखने को मिलेगा। तो इस मामले में जो प्रो वाले एडिशन इसमें आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। कहा जा रहा है कि स्मार्टफोन का थिकनेस होगा 8.8 मिलीमीटर के आसपास और इसका वेट होगा 185 ग्राम के आसपास। अगर डिस्प्ले के बारे में बात करें, इसमें आपको मिलेगा 6.67 inch full HD plus IPS LCD display. इसका मतलब इसका जो डिस्प्ले का क्वालिटी वो एग्जैक्टली जो Micromax in Note 1 Launch हुआ था उसके जैसा ही होगा। लेकिन माइक्रोमैक्स के सीईओ ने ये चीज़ कहा है कि इसके बाद माइक्रोमैक्स इन नोट 1 का जो प्रो एडिशन Launch होगा उसमें आपको हाई रिफ्रेश रेट मिल सकता है। तो इसका मतलब हम ये चीज़ उम्मीद करेंगे ये जो प्रो वाले एडिशन इसमें आपको 100% आइदर 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और रिसेंट टाइम में आपने ये चीज़ देखा है कि 15,000 के अंदर जो भी स्मार्टफोन Launch हो रहा है उसमें आपको 100% 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी मिल रहा है। इस मामले में भी मेरे ख्याल से माइक्रोमैक्स 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट देगा। अगर प्रोसेसर के बारे में बात करें, इसमें आपको मिलेगा हीलियो जी नाइन्टी प्रोसेसर। अब देखिए, आप में से बहुत लोग मुझे कहेंगे कि हीलियो जी नाइन्टी मतलब पुराना प्रोसेसर है, उधर माइक्रोमैक्स को यूज करना चाहिए था Helio G ninety T, G ninety five या फिर जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर। लेकिन मैं कहूंगा कि माइक्रोमैक्स ने एकदम सही काम किया, बाकी सभी कंपनी को सेम काम करना चाहिए। क्योंकि एक चीज देखिए, ये जो जी नाइन्टी इतना पॉपुलर हो चुका है कि सभी के सभी कंपनी वो प्रोसेसर को उस Price में यूज कर रहा है। तो माइक्रोमैक्स को क्या करना होगा, आइदर सेम प्रोसेसर को इस्तेमाल करना होगा और सेम Price पॉइंट में आपको स्मार्टफोन देना होगा, या फिर एग्जैक्टली उस लेवल का प्रोसेसर इस्तेमाल करना होगा लेकिन Price में कम होगा। ये जो जी नाइन्टी जितना मुझे लग रहा है दुनिया के किसी भी कंपनी ने यूज नहीं किया, इसका मतलब मीडियाटेक की तरफ से ये जो प्रोसेसर आने वाला टोटली अनयूज्ड प्रोसेसर है। और ये तो आपको मालूम है जब कोई प्रोसेसर नहीं बिकता, मतलब कोई कंपनी नहीं खरीदता, तो उस प्रोसेसर को बनाने वाला जो कंपनी उसे बहुत ही सस्ते में छोड़ देगा। बिल्कुल सेम चीज हुआ था स्नैपड्रैगन 732G processor के साथ, क्योंकि दुनिया के ज्यादातर कंपनी ने स्नैपड्रैगन 730G use कर लिया था लेकिन 732G किसी ने यूज नहीं किया और वो प्रोसेसर को सर मोटोरोला ने यूज किया था, इसलिए ये दो कंपनी बहुत ही कम पैसे में स्नैपड्रैगन 732G को प्रोवाइड कर पाया था। तो एग्जैक्टली सेम होने वाला है माइक्रोमैक्स के साथ। ये जो जी नाइन्टी जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये जो लेफ्ट वाला पिक्चर ये दरअसल है micromax in note 1 pro का गीकबेंच स्कोर, और ये जो राइट वाला पिक्चर ये दरअसल जो जी नाइन्टी फाइव उसका गीकबेंच स्कोर। आप देख सकते हैं दोनों प्रोसेसर का गीकबेंच स्कोर एग्जैक्टली सेम है, लेकिन Price के मामले में जी नाइन्टी फाइव थोड़ा सा महंगा है। तो मतलब हमें एग्जैक्टली जी नाइन्टी फाइव जैसा परफॉर्मेंस से मिलने वाला है, लेकिन उससे भी कम पैसे में मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके कैमरे के बारे में। आप देखिए पिछले बार आपको मिला था 48 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप, तो इस बार डेफिनेटली आपको मिलेगा 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप। वो सेटअप होने के सबसे ज्यादा चांस है 64, 8, 5 और 2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, उसके साथ आइदर 16 या फिर 20 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, मतलब 100% 16 मेगापिक्सल के ज्यादा तो आपको जरूर मिलेगा फ्रंट में। अगर बैटरी के बारे में बात करें, इस बार भी आपको 5000 एमएएच बैटरी मिल सकता है और इस बार भी शायद आपको वही 18 वाट का फास्ट चार्ज मिल सकता है, क्योंकि माइक्रोमैक्स की तरफ से कोई हायर रेंज का फास्ट चार्ज आएगा इसके बारे में अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिला है। और जो कनेक्टिविटी वो आपको मिलेगा यूएसबी टाइप सी। पिछले बार के जैसा ये वाला स्मार्टफोन भी कहा जा रहा है कि दो ही वेरिएंट पे आएगा, फोर सिक्सटी फोर जीबी और सिक्स वन ट्वेंटी जीबी। इसका रैम का क्वालिटी होगा L P D D R four X और इसका मेमोरी का quality either U F S two point one या फिर टू पॉइंट टू होगा। और इसके साथ आपको hundred percent two plus one card slot भी देखने को मिलेगा। अगर इसके कुछ बाकी के फीचर के बारे में बात करें, three point five M jack, side mounted fingerprint sensor और डुअल स्टीरियो स्पीकर तो ऑब्वियसली मिलेगा, क्योंकि इस Price पॉइंट में एकदम कंपलसरी चीज है। और हाँ, माइक्रोमैक्स के स्मार्टफोन का जो सबसे मेन चीज है, इसमें आपको एंड्रॉइड 11 मिलेगा, वो भी स्टॉक एंड्रॉइड यूजर इंटरफेस के साथ। तो अब जो सबसे मेन चीज, कब आने वाला है, किस Price पॉइंट पर Launch होने वाला है, अभी तक जितना मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है दिवाली से पहले ये जो स्मार्टफोन इंडिया पे Launch हो जाएगा। तो इसलिए कहा जा रहा है कि इस स्मार्टफोन का एक्सपेक्टेड Launch डेट है सितंबर महीने के थर्ड या फिर फोर्थ वीक। और अगर इसके Price के बारे में बात करें, अब देखिए ये जो माइक्रोमैक्स इन नोट 1 ये इंडिया पे Launch हुआ था 11,000 में, तो इसलिए मुझे पूरा उम्मीद है कि ये जो प्रो वाला एडिशन उसका four sixty four G B variant वो इंडिया पे Launch होगा तेरह से चौदह हजार रुपए के बीच में। और अगर इस Price पॉइंट में Launch होता है तो ये सबसे बेहतर स्मार्टफोन साबित होगा, क्योंकि अगर तेरह से चौदह हजार में Launch होता है तो मार्केट में ऑलरेडी दो स्मार्टफोन अवेलेबल है, जिसका नाम है टेक्नो कैमोन 17 और दूसरे का नाम है इन्फिनिक्स नोट 10। और ये दोनों स्मार्टफोन से बेटर ये माइक्रोमैक्स का स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको बेटर क्वालिटी ऑप्टिमाइज्ड कैमरा मिलेगा, बेटर क्वालिटी सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो मतलब घुमा फिरा के यही चीज़ कह सकते हैं micromax in note 1 pro आपको मिलेगा तेरह से चौदह हज़ार रुपए के अंदर और इस Price पॉइंट में सबसे बेहतर स्मार्टफोन होने वाला है। तो अभी आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताना कि माइक्रोमैक्स के जो नया वाला स्मार्टफोन जिस Price पॉइंट में Launch होने वाला है, क्या आपको इसे लेना है या फिर इस Price पॉइंट में अवेलेबल टेक्नो या फिर इन्फिनिक्स या फिर रियलमी का कोई स्मार्टफोन लेना है, इसके बारे में मुझे कमेंट में कहना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.